So guys, hair products की जब बात आती है तो सबके दिमाग में में एक ही प्रोडक्त आता है अगरे हैघरट का नाम है हैरवेक्ट तब गुद्ने मार्केट में आजकंड इतने सारे हैरवेक्ट अवेलेबल है कि हमें बदाई नहीं चलता कि कौनसा अच्छा है कुछ सा खराब है हमारे लिए कौन सा मरे हैर को डेमेज करता है कौन सा मरे हैर को अच्छा होड करता है बहुत सारे ओप्षिंस आ चुके आज कल मार्केट में एक सिंगल इंडिविज्वल को बहुत ज्यादा कन्फ्यूजन हो जाता है कि उन्हें उससे कौन सा प्रोड़क्त करना चाहिए कौन सा हैर वेक्स उसके लिए अच्छा वक करेगा उसकी जो एक्सपेक्टेशन से उन्हें मीट करेगा तो आज की वीडियो मैंने शिक्स हैर वेक्स की लिस्ट बढ़ा है वर्स टु बेस्ट मैं आप लोग वी जब नेक्स नाइन पर हैर वेक्स पर्चेस करन बेस्ट वेक्स नाइबह得 विक्स में तो रेल मीडियोगा नमबर 6 परदट सेट ड़्यू आपको अपको नमटमाल मीडियुम होल टाइड करता है नॉर्मल नेचरल शाइन फिनिश प्रोइड गरता है मदलब जो आप इसे अपलाए गरेंगे तो आपको नॉर्मल नॉर्मल होल्ड मिल जाएगा इन आपके हैर आपको ऐसा नहीं लगेगा आपने शाइनी प्रोड़क्त यूज कर रहा हो बट डाउंसाइड इस प्रोड़क् यह प्रोड़क्त के बारे में क्या पसंद है तो मुझे प्रोड़क्त का होल्ड का अफ यह लगता है मुझे लगता है किसका होल्ड आपको हाई मिल जाता है मतलब मैंने अपने लोंग हैर कर दो यूज कर दे तो अगर आपके मीडियम तो शॉर्ट है लेंदे तो यह आपको बहुत अच्छा प्रवाइट कर देगा जो इसके आपकी फिनिश मिलेगी इसको आप इसमें भी आपको नेचुरल फिनिश मिलेगी ना जादा शाइनी ना जादा मैट बट अगेन इसके साथ भी प्रॉब्लम यह है तो इंग्रीडियंस है वो शेफ नहीं है यह भी विसलपेटम ऐसें करता है घ्र आपको इस प्रॉडब्ड प्रॉड़क्त है वह आपकर आपको नाम है श्याया पहले मैट मैजिक था बट इन्हों बट आप चेंज परके इसका नाम सेट्वेट मैट कर दिया है यह व की तो यह क्लेम करता है आपको अच्छा होल देने की नॉर्मल शाइन फ्रोइट करने की होल एंशाइन की बात करें तो इसका होल्ड ओके-ओके है शाइन आपको नॉर्मल फिनिश मिल जाती है अगें जो इंग्रीडियेंट से वह खड़ाब है इस प्रड़क है बट मैं इसको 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 फॉर्ट नमबर पर इसलिए कर रहा हूं विकोज यह बजट रेंज में आता है आपको थोड़ा सा चीप पड़ेगा यह प्रोड़क्त बट अगें अगर आप रेगुलर बेसिस पर यूज़ करना चाते तो मैं इस प्रोड़क को रिकमिट नहीं करूंगा बना सकते हैं यहीं इसका भी इंडेप रिवी बना रखा आपको देखना है तो आई बटन पर लिंक मिली जाएगा आपको यह फाइनल तो प्रोड़क्त कर ना चाहिए आपको यह नहीं अगैन जो प्रोड़क्त वीडियों में बता हूं आ आपके लिंक डिस्क्रिप्शन म करते हैं ऐसे प्रोड़क्त की तरफ जिनके इंग्रीडियन्स सच में अच्छे हैं जो आपके हैर को अच्छे रिजल्ट करते हैं तो नंबर थर्ड पर जो प्रोड़क्त है में रिलिस्ट में वह है अर्बन गबरु जीरो टे इंफिनिटी क्ले हैर वैक्स बट गाइस यह तो करता है नेचुरल टू मैट फिनिश प्रोइड करता है यह जब आप इस प्रोड़क्त को फर्स टाइम अपलाए करेंगे तो आपको अच्छा होल्ड मिलेगा बड़ जो शाइन आपको मिलेगी अपलाए करते हो थोड़ा सा फो शाइनी फिनिश लगेगी बड़ जैसे यह आपके हैर के अंदर सीट करेंगा आराउंड 10-15 मिनिट बाद में आपको नेचुरल शाइन फिनिश में अगनवाट हो जाएगा वह आपके हैर इते शाइनी नहीं लगेंगे नेचुरल यह लगेंगे एंड इसके इंग्रिदेंस वह भी सेफ वाटर सॉलीबल प्रोड़क् है उसतरा है वेक्स की बात आती है तो जब मैंने पहले उसतरा प्रोड़क्स यूज किया तो वो जो अग्दम आपको ट्रांसपरेंट लगते थे बट इस ताइम पर उस्तारा का प्रोड़क्ट आये एंग्रीटेंट्स की तरह है इसके अंदर आपको जो इसकी जो कंसिटन क्लेम करता है strong hold and matte look currently मेरे है में यही apply कर रखा है मुझे काफी अच्छा hold मिला इस product से इससे matte look ही मिला है मुझे अच्छे budget में भी आता है आपको जाथ expensive भी पड़ता है product अब अब इसको number two पे रखा वैले था number two पे product अगर आपको इस product का deep review देखना है आप मुझे कमेंट करके बता जीजे इस product का में in-depth review बना दूँगा now move on to number one number one पे जो product number one place hold करके रखा हुआ है और वो मुझे काफी अच्छा product भी लगता है और उस product का नाम है urban gabur rebel clay hair wax again clay hair wax clay hair wax clay hair wax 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 भी है इस लिए मैंने इस product को इस category में डाला है इसका सबसे अच्छी पार्ट मुझे लगती है इसकी फ्रेग्रेंस बहुत अच्छी लगती है परफॉर्मेंस तो बहुत अच्छी है यह अल्ट्रॉंग hold claim करता है यह product and उतना ही अच्छा hold करता है अब जब आप इसको है पर अप्लाय करते हो तो इसे देखने के बाद मुझे पार्ट मेंने इसकी फिल होने लग जाती है आपको बता लग जाता है कि यह product आपको कितना hold देगा पर इसकी consistency जब आप देखते है तो इसकी consistency एकदम क्रीमी लगती है इसे देखने के बाद अधर एसे इंग्रीडेंट भी जो आपके है को डेमेज नहीं करते है बट है रखने में हैल्प करते हैं अगें बजट के अंदर आता है परफोर्मेंस बहुत अच्छी है नेचुरल लुक मिलता आपको विट स्ट्रोंग अल्ट्रा स्ट्रोंग होल्ट जो यह बोल्टे में अगर आपने नहीं देखा तो आप यहां देख सकते हैं बटन पर लिंक मिल जाएगा वहां जाके इंडप्ट रिव्यू चेक आउट कीजिए मेरी लिस्ट वस्तु बेस्ट टॉप 6 हैर्वेक्स के उपर अभी खतम नहीं हुए फ्यूटर में बहुत सारी वीडियो आने वा अगर आप वीडियो को यहां तक देख रहे हैं तो सब्सक्राइब बनता है हाक है गाई सब्सक्राइब कर दीजिए डिस्क्रिप्शन में प्रड़क्स के लिंक तो मिल जाएंगे साथ साथ मेरा इस्टाग्राम एं सोशल मीडिया अकाउंट भी मिल जाएंगे वेल गाइस